नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है अंशुल शर्मा और आप देख रहे हैं अंशुलॉक्स दोस्तों लॉक्डाउन के टाइम पे लगबग तीन महीने पहले मैंने खरीद रहा था डिलिंग का यह राउटर जिसका मॉडल लंबर है दिया यार 841 इसकी अन्बॉक्सिंग वीडियो भी मैंने बनाई थी इसका लिंक आपको यह आई बटन पर दिख रहा है आप चाहें तो देख सकते हैं जिसके मैंने पूरी स्पेसिफिकेशन और अन्बॉक्सिंग वीडियो बनाई थी तो दोस्तों लगबग तीन महीने हो गए इसको सकते हो वहाँ पर मुझे कुछ बाम पर जल्दी मिलेगा मेरे इंस्टाक्राम और फेसבुक दोनों का नीचे दिये हुए सब्सक्राइब बिटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बैल आइकन भी दबा दीजे ताकि जब भे मैं कोई नया वीडियो डालू आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले मैं आपको यह बता दे शाहता हूं कि यह जो मेरा रिवीव है यह मेरे खुद खुद के एक्स्पीरियंस के आधार पर है कि मैंने चुआर्आर को आपको शेयर करूंगा हो सकता है कि आपका experience अलग हो लेकिन जो मैंने feel किया है वो मैं आपको इसमें as a customer review बताने वाला हूं तो दोस्तों lockdown के दौरण मुझे work from home मिला और मुझे घर पे internet लगवाने की ज़रवत पड़ी तो मेरी requirement थी वो यह थी कि मैं अपने office का काम कर सकूं जिसमें की काफी heavy files video files को upload डाउनलोड करना पड़ता था मुझे दूसरा मेरी बेटी के online classes चलती थी साथ के साथ smart TV पे YouTube पे rhymes और मेरी चोटी बेटी देखा करती थी और घर पे जो smart phones हैं उनका भी मैंने सब को Wi-Fi पे डाल दिया था तो यह मेरी कुछ basic requirement थी जिससे देखते हुए मैंने जो घर पे internet लगवाया वो एक fibernet था और fibernet पे जो मैंने plan लिया वो था 30 Mbps का तो दोस्तो इस सब requirement को देखते हुए जब मैंने router लिया तो यकीन मानिये मुझे अभी तक भी एक ही साथ मैं अपना काम भी करता था streaming भी होती थी online classes भी चलती थी और phone पे भी use होता रहता था और साथ के साथ मैंने घर का जो cctv camera है वो भी wifi पे डाला हुआ था और मुझे कभी भी कोई signal का या कोई speed का issue कभी भी नहीं आया कि network नहीं आ रहा है जबकि मैंने इस router को अपने drawing room में अपने living room में setup किया हुआ है और मेरा workstation bedroom के अंदर है और दूसरे bedroom पे मेरी बेटी क्लास करती थी तो range की कभी भी या network का कभी भी मुझे कोई issue face करने के लिए अभी तक लगवग धाई से तीन महीने होगे मुझे अभी तक कोई issue face करने के लिए नहीं मिला रही बात speed की तो speed के लिए मैं आपको dedicated इसमें test करके दिखाता हूं dual band है तो दोनों band पे आपको यूज करके दिखा हूँगा इसका speed test कि 2.4 पे कितनी speed आती है और 5 पे कितनी speed आती है फिर bedroom के अंदर first floor पे और second floor पे मैं आपको यह speed test करके दिखाता हूँ तो आईए करते हैं speed test तो अब दोस्तों करके देखते हैं इसका speed का test मैं इसके बिल्कुल बराबर में बैठा हुआ हूँ और मैंने laptop को connect किया हुआ है land cable के through तो देखते है land cable के through क्या speed आती है और उसके बाद देखेंगे wifi के through क्या speed आ रही है तो land cable के through हम अगर देखें मैं आपको दिखाऊ हूँ तो 75 Mbps तो दोस्तों मेरे पास हैं यह दो फोन इसमें मैंने 2.4 wifi को connect किया हुआ है 2.4 वाले gigahertz को 2.4 और इस वाले मैंने 5 वाले को connect किया हुआ है और आई है अप चेक करके देखते हैं speed पहले 2.4 में क्या रही है तो यहां पर 31 की speed दिखा रहा है वहीं अगर हम चेक करें भी 5 वाले में 5 gigahertz पैंड पे तो यह देख सकते हैं आप comparison land के through 75 5 gigahertz पे आपको मिल रही है 76 और 31 मिल रही है 2.4 gigahertz के band पे यह बिल्कुल पास में रखा हुआ है तब यह speed आ रही है अब चैक करते हैं अंदर के सबसे पहले 2.4 पे चैक करते थे 27 mbps अब 5 gigahertz पे चैक करते हैं कि तो दोस्तों 2.4 पे मिले 27 गिगर्ट सबीड दोस्तों यह आप देख रहे हुर्ष चाप करते हैं टू पइंट फोर के सपीड आरहे हैं अब थोटों सेकेंड फ्लोर पर यहां पर चॉक करते हैं टू पैंट फोर के सपीड और आप चेक करते हैं फाइफ पर क्या स्पीड आ रही है तो जैसा कि आप देख सकते हैं सेकंड फ्लोर पर फाइफ की स्पीड बढ़ गई है और टू की स्पीड कम होई है तो इस तरीके से आपको इसकी स्पीड मिलती है अब दोस्तों बात करते हैं आपके कुछ सवालों की जो आपके आपके मुझे कमेंट सेक्शन में भेजे थे एक बहुती कॉमन सा सवाल था जो कि काफी सारे लोगों ने मुझसे पूछा था कि डी लिग के दो मॉडल के कंपैरिजन में एक तो ये वाला डी आयार 841 और दूसरा था डी आयार 825 इन दोनों में से कौन सा पैंड करता है डी आयार 841 जो है यह यह काफी अच्छा राउटर है मुझ मीमो टेक्नलोजी के साथ आता है और जबकि आपका जो डी आयार 825 है वो भी काफी अच्छा राउटर है और उसके अंदर आपको यूएसपी का ऑप्शन एक्स्ट्रा मिलता है और साथ ही उसके ज जिसमें अगर आपको या तो प्रिंटर कनेक्ट करना हो या आपको एक सर्वर स्टोरिज बनाना हो तो आप वह वाला लीजिए अधर्वाइस यह भी सफिशेंट है वह इससे लगबग 300-400 रुपए एक्स्टा कॉस्ट है उसकी रिक्वार्मेंट है तो बिलकुल लीजिए नहीं है तो यह सफिशेंट है एक नॉर्मल यूस के लिए और दूसरा काफी सारे लोगों ने मुझे कुश्चन पूछा था क्या हम इसको एक वाइफाइस एक्स्टेंडर की तरह यूस कर सकते हैं तो दोस्तों जहाँ से काम चल रहा हो वहाँ तलवार क्यों निकाल ली यह इक राउटर है राउटर का काम करता है अगर आपको रेंज बढ़ानी है वाइफाइस एक्स्टेंडर ले लिजे तो बेटर है मैं बिलकुल भी सजेस्स नहीं करो इक एक्स्टेंडर लीजिए इसका ही काम करने लीजे तो दोस्तों जैसा कि आपने देखना ना तो मुझे इसकी speed में कोई issue आया और ना ही मुझे network की कोई इससे problem आई तो मेरे लिए मेरे इस use के लिए जो मेरा use है ये एक perfect router है और दोस्तों मैं आपको भी common एक advice देना चाहूंगा आप कोई भी चीज खरीदते हैं router ही नहीं कोई और भी चीज अगर खरीदते हैं तो सबसे पहले अपनी requirement देखें कि आपकी आज की requirement क्या है क्योंकि technology बहुत तेजी से बर्दल रही है तो बैटर है आज जो आपकी requirement है उसके according आप चीज खरीदी आप हमेशा फायदे में रहेंगे तो दोस्तों चलिए देखते हैं अब इसको कैसे configure किया जाता है अपने PC पे तो आईए configure करते हैं अब इस router को मैंने इस router को अपने laptop से इस land cable के थूँ connect किया है यह land cable इसके साथ ही आई थी यहाँ पर configure करने के लिए आपको दो चीजों की ज़रुत पड़ेगी पहली तो जो भी आपका internet provider है उससे आपको एक username password मिलता है वो आपके पास होना चाहिए दूसरा ये इसके box के साथ ये card आपको मिलता है इस card पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक IP लिख्की रहती है आई पी और एक address इन दोनों में से कुछ भी आप डाल सकते हैं ये आपको इसकी ज़रुत पड़ेगी तो इन दो चीजों के आपको ज़रुत पड़ेगी आईए आप करते हैं इसको configure तो यहाँ पर मैंने Google Chrome खोला हुआ है अभी अगर मैं आपको चला के दिखाओं तो देख करेंगे तो आप देखेंगे डी लिंक का यह home page खोल गया है जहाँ पर आपको यह स्टार्ट करने के लिए बोल रहा है यहाँ पर आप स्टार्ट पर क्लिक कीजिए फिर language सेलेक्ट करने का option आता है यहाँ पर language सेलेक्ट कीजिए यहाँ पर आपसे पूछता है कि advance setting करनी है या फिर वही wizard के साथ continue करना है तो आप यहाँ पर फिलाल continue करते हैं और connection method आपका connection कौन सा है तो हमारा यह wired connection है यहाँ पर router ही रहेगा work mode में next करेंगे यहाँ पर आपको पूछेगा कि आपका connection type है क्या यह आप अपने internet provider से भी पूछ सकते है कि connection type क्या है तो जैसे कि मेरा है triple P OE अब यहाँ पर username और password जो कि internet provider से हमें मिला है वो हमें यहाँ पर डालना है यहाँ पर password डालेंगे और next कर देंगे next में जब आप आप आएंगे तो यहाँ से आपको यह configure कराएगा 2.4 GHz band को इन दोनों को आप अलग-अलग configure कर सकते हैं यहाँ पर आप इसका network का नाम ल लिखा हुआ है password है आप चाहें तो नाम चेंज कर सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूं 2.4 internet password में यहाँ पर दूसरा डाल देता हूं change कर देता हूं और next करते हैं अब यह 5 GHz को यहाँ पर configure करा रहा है same हम यहाँ पर भी करते हैं यहाँ पर भी हमने इसको change कर दिया है इसको आप कभी भी change कर सकते हैं बाद में भी तो फिलाल इसको यहाँ पर password और username डालके आगे बढ़ते हैं IP TV का option आता है अगर आपका provider IP TV की facility देता है जैसे कि अभी Reliance का हम सुनने में आ रहा है Reliance का जो geofiber है उसमें आपको TV की TV भी साथ में मिलेगा और voice का भी आपको मिलेगा तो यह उसके लिए है फिलाल मेरा provider नहीं provide कर रहा है तो इसको अभी मैं skip करता हूं सेम वॉइस के लिए है वीओ आई पी इसको भी हम अभी फिर नेक्स पेज पर आता है एड्मिन पास्वर्ट तो यहां पर आप अपना कोई भी एक एड्मिन पास्वर्ट रख सकते हैं जो भी पास्वर्ट रखें आप याद रखेगा नेक्स्ट यह सारी समरी बता रहा है जो जो आपने डाली है और इसको जब आप करेंगे apply तो अभी यह लगबग एक से दो मिनट का टाइम लेगा और आपका net ready है यूज करने के लिए यह देखे setting apply हो रही है तो internet configured हो गया है और use के लिए ready है यहापर finish करते हैं अब देखें वियाँ पर यह हमारा net चालो हो गया है तो कैसा लगा दोस्तों आपको मेरे review वीडियो आई होप आपको इससे help जरूर मिलेगी अच्छा लगा हो तो please like कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ share करिएगा और अगर आपको मेरे से कोई question पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी follow कर सकते हैं वहां पर अगर आपको question पूछेंगे आप तो आपको जवाब जल्दी मिलेगा तो दोस्तों फिर मिलूँ मैं एक और नहीं वीडियो के साथ सब तक की रिए good bye and take care